तो ये वाला क्वेश्चन देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है। अगर इस क्वेश्चन को देखोगे बेसिकली तो इसमें कहा जा रहा है एक ट्रांजिस्टर है LC oscillator using a resonance circuit, L inductance negligible resistance and capacitor C in series produce oscillation with frequency F, ठीक है। अब एल और सी है, सीरीज में है, तो ये कहता है कि रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी, तो आई होप कि आपको पढ़, पढ़े होगे कि रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे एक्सएल बराबर हो जाता है एक्ससी के। अगर अपना यहाँ कैपेसिटर लगा है और inductor लगा है जिसका रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल है, और यहाँ से अपना समझ रहे हो एक्सएल बराबर है एक्ससी के, तो क्या हो जाता है रिजोनेंस हो जाता है। और इस रिजोनेंस के कंडीशन पे इसको सॉल्व करने के बाद omega L one upon omega C आ जाता है। तो यहाँ से फ्रीक्वेंसी जो ओमेगा स्क्वायर की जो वैल्यू आ जाएगी वन अपान एल सी आ जाएगी। तो जो फ्रीक्वेंसी आ जाएगी one upon two pi L C under root. अगर ये फार्मूला याद है तो डायरेक्ट लगा दो। अब ये कहता है if L is double and C is changed four C, अब फ्रीक्वेंसी कितना होगा। तो ये केस फर्स्ट है। केस टू में हमने क्या किया इसी क्वेश्चन में, अगर केस टू में जो पार्ट टू है, this is the part first, ये जो है वो क्वेश्चन का पार्ट फर्स्ट। केस टू में फ्रीक्वेंसी मान लो एफ डैश हो गया वन अपान टू पाई, और आपने यहाँ से एल जो है वो चेंज कर दिया, L, L is double, L is double मतलब यहाँ से टू एल कर दिए, और सी इज़ फोर टाइम्स मतलब यहाँ से फोर सी कर दिए, और ये सब कुछ अंडर रूट है, ठीक है। तो अब यहाँ से देखोगे तो इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से टू रूट टू और यहाँ से तुम देखोगे two pi L C under root बचेगा। तो यहाँ से जो फ्रीक्वेंसी एफ डैश को लिख सकते हो one upon two root two, तो यहाँ साइड में ले लो, और ये जो पूरा है वो फ्रीक्वेंसी एफ के इक्वल आ जाएगा। तो जो एफ डैश आ जाएगा F upon two root two के, ये वाली चीज़, ठीक है। ये पूरी जो वैल्यू, ये जो पूरी वैल्यू बनेगी ये वो एक्चुअल एफ की वैल्यू है। तो यहाँ से एफ बाई रूट टू मतलब अपना डी ऑप्शन सही हो जाता है।